नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास शो Good morning india. चलिए Good morning india में खबरों का रुख कर लेते हैं। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 समाप्त होने के बाद गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi पहली बार जम्मू कश्मीर के आठ दलों के 14 नेताओं के साथ सीधा संवाद करेंगे। प्रधानमंत्री आवास पर दिन में तीन बजे बुलाई गई बैठक का फिलहाल एजेंडा गुप्त रखा गया है, लेकिन माना जा रहा है कि जम्मू कश्मीर के विकास समेत परिसीमन और अन्य मुद्दों पर सरकार स्थानीय प्रतिनिधियों के साथ चर्चा करेगी। बैठक में पीएम Modi के अलावा गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, जम्मू कश्मीर के LG Manoj Sinha, NSA Ajit Doval, PM के प्रिंसिपल सेक्रेटरी पीके मिश्रा, गृह सचिव अजय भल्ला के अलावा कुछ अन्य अधिकारी भी बैठक में शामिल रह सकते हैं। इस बैठक के साथ ही सूबे में डिलिमिटेशन की प्रक्रिया आरंभ हो जाएगी, ये माना जा रहा है। ये एक तरह से सूबे में लोकतांत्रिक प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए वाइड कंसल्टेशन का आरंभ है। डिलिमिटेशन की प्रक्रिया थोड़ी लंबी हो सकती है। डिलिमिटेशन के बाद नया वोटर लिस्ट तैयार करने और उसमें करेक्शन के बाद ही जम्मू कश्मीर में चुनावी प्रक्रिया शुरू हो सकती है। भारत और चीन के बीच आज पूर्वी लद्दाख को लेकर एक और दौर की राजनयिक वार्ता होगी, जिसमें गतिरोध वाली बची जगहों से सैनिकों की वापसी पर चर्चा की जाएगी। बता दें, भारत चीन सीमा मामलों पर बातचीत के लिए बने डब्ल्यूएमसीसी की ये बाईसवीं बैठक है। दोनों देशों के बीच डब्ल्यूएमसीसी की बाईसवीं दौर की बैठक जहां 12 मार्च को हुई थी, ये सैन्य कमांडर 9 अप्रैल 2021 को मिले थे। इसके बाद से दोनों पक्षों के बीच मौजूदा सीमा तनाव को सुलझाने को लेकर बातचीत की कवायद ठिठकी हुई थी। सूत्रों के मुताबिक बैठक में भारत का जोर खासतौर पर पीपी पंद्रह और पीपी सत्रह ए जैसे उन बिंदुओं से सैन्य मौजूदगी घटाने के फॉर्मूले पर होगा, जहां दोनों तरफ से सैनिक मोर्चाबंदी अब भी मौजूद है, क्योंकि आमने सामने की मोर्चाबंदी हटाए बिना वापसी तनाव घटाने और अन्य उपायों को सुनिश्चित करना और शांति बहाली के कदमों पर बढ़ाना मुमकिन नहीं है। दिल्ली में तेरह दिन के अंतराल के बाद बुधवार को पारा 40 डिग्री सेल्सियस के पार पहुंच गया। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने ये जानकारी दी है। बता दें, आईएमडी के क्षेत्रीय पुनर्नुमान के मुताबिक केंद्र के प्रमुख कुलदीप श्रीवास्तव ने बताया कि राजधानी में जून के अंत तक मानसून की बारिश होने की संभावना नहीं है और तब तक अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। उन्होंने कहा कि लू चलने का अनुमान नहीं है। आईएमडी के अनुसार मानसून केरल में दो दिन देर से पहुंचा और इसके बाद पूर्वी मध्य और उत्तर पश्चिमी भारत में सामान्य से सात से दस दिन पहले बारिश हुई। विभाग ने बताया कि दिल्ली, राजस्थान के कुछ इलाकों यानी कि हरियाणा और पंजाब में जून के अंत तक बारिश होने की संभावना नहीं है। श्रीवास्तव ने कहा कि 26 जून को दिल्ली एनसीआर में हल्की बारिश हो सकती है।
सरकारी तेल कंपनियों की ओर से आज फिर पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। बता दें, आज डीजल कीमत अधिकतम सात पैसे तक बढ़ी है तो वहीं पेट्रोल की कीमत भी 26 पैसे तक बढ़ी है। साथ ही साथ देश के नौ राज्यों में पेट्रोल शतक लगा चुका है। आज दिल्ली में पेट्रोल का दाम संतानवे दशमलव सात छह रुपये है, जबकि डीजल का दाम अठासी दशमलव तीन शून्य रुपये प्रति लीटर है। Mumbai में पेट्रोल की कीमत एक सौ तीन दशमलव आठ नौ रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव सात नौ रुपये प्रति लीटर पहुंच गई है। वाहन ईंधन कीमतों में एक महीने में तीसवीं बार बढ़ोतरी के बाद देश भर में पेट्रोल और डीजल की कीमतें बुधवार को नई ऊंचाई पर पहुंची गई हैं। दक्षिण कश्मीर के शोपियां जिले में बुधवार को आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच हुई मुठभेड़ में वो आतंकी मार गिराया जिसने आत्मसमर्पण करने से इनकार कर दिया था। पुलिस ने कहा कि शोपियां के शिरमल इलाके के बागों में आतंकवादियों की मौजूदगी के संबंध में एक विशेष सूचना के आधार पर पुलिस, सेना और सीआरपीएफ ने संयुक्त घेराबंदी कर और तलाशी अभियान शुरू कर दिया था। पुलिस ने कहा कि ऑपरेशन के दौरान आतंकवादियों को आत्मसमर्पण करने का मौका दिया गया था, लेकिन उन्होंने संयुक्त तलाशी दल पर अंधाधुंध गोलीबारी कर दी, जिसकी जवाबी कार्रवाई में मुठभेड़ हुई और एक आतंकवादी मार गिराया गया। तो Good morning india में खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.